hello friends, good morning. मैं पीयूष कुमार त्रिपाठी स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel SCSedupoint पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि इस समय हमारा एक सेगमेंट चल रहा है पीसीएस मुख्य परीक्षा 2019 के लिए कितने तैयार हैं आप। तो इसका तीसरा सेशन आज लेकर आपके सामने मैं हाजिर हूँ, जिसमें हम कुछ अन्य सवालों की चर्चा करेंगे जो आपकी मुख्य परीक्षा के लिए उपयोगी सिद्ध हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का हम अपना सेगमेंट शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे और उपयोगी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का सेगमेंट हम शुरू करते हैं। तो हम लोग ध्यान देते हैं, आज का जो हमारा पहला सवाल है, पहला क्वेश्चन, नवीन स्टील स्क्रैच पुनर्चक्रण नीति के मुख्य उद्देश्यों और संभावित लाभ का संक्षिप्त विवरण प्रस्तुत कीजिए। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि पिछले साल नवंबर में इस नीति को मंजूरी दी गई थी, इसीलिए यह सवाल आपकी मुख्य परीक्षा में आपके सामने उपस्थित हो सकता है और एक कारण से और एक चीज़ में चर्चा में रह सकता है, क्योंकि आपने अभी हाल में मिशन पूर्वोदय सुना होगा, जिसके तहत उड़ीसा राज्य को स्टील हब बनाने की बात कही गई है। तो इसलिए यहाँ पर भी इस नीति की चर्चा हो सकती है। तो अतः यह सवाल आपकी मुख्य परीक्षा के लिए उपयोगी सिद्ध हो सकता है। आप लोग इसका उत्तर विस्तारपूर्वक लिखिए। अगर फिर भी आपको कोई परेशानी हो रही है तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स में अपनी समस्या दर्ज करा सकते हैं। आपकी समस्या का समाधान नेक्स्ट वीडियो में किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, हम लोग अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। जैसा कि सेकंड क्वेश्चन है, मोटर व्हीकल संशोधन अधिनियम 2019 के मुख्य प्रावधानों को स्पष्ट करिए। यह भी स्पष्ट करिए कि इसमें संशोधनों की आवश्यकता क्यों है। तो यह सवाल आपके सामने इसलिए आ सकता है क्योंकि आपने देखा होगा कि पिछले साल ही मोटर व्हीकल में मोटर व्हीकल अधिनियम में संशोधन किया गया था, जिसमें आपने देखा होगा जुर्मानों को बढ़ाकर भारी भरकम कर दिया गया है। तो इसके आपके प्रावधानों को स्पष्ट करना है और आपको ये भी बताना है कि इसमें संशोधन की आवश्यकता क्यों पड़ी। फ्रेंड्स, आपने देखा होगा, अगर आप 2018 की मुख्य परीक्षा के पेपरों को उठाकर देखें, जीएस के प्रश्न पत्रों को, तो उसमें पाएंगे कि उसमें खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के कुछ प्रमुख प्रावधान पूछे गए थे। और इसी प्रकार संशोधन से संबंधित सवाल देखें तो आतंकवाद निरोधी कानून और सूचना के अधिकार अधिनियम में भी जो संशोधन किए गए थे उनसे संबंधित सवाल हमारे सामने उपस्थित हुए थे। अतः ये सवाल भी आपके सामने उपस्थित हो सकते हैं। तो आप इसको काफ़ी विस्तारपूर्वक देख लीजिएगा, पॉइंट बाय पॉइंट, इसमें गलत ना होने पाए क्योंकि इसमें कुछ आंकड़े हैं जिसे आपको यथार्थ रूप से लिखने हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, राज्यपाल की विवेकाधीन शक्तियों को स्पष्ट करें, क्या हाल के वर्षों में इसका दुरुपयोग या उपयोग कहें तो अधिक हो रहा है? अपने विचार प्रस्तुत कीजिए। आपको अपने हिसाब से बताना है कि इसका दुरुपयोग ज़्यादा हो रहा है या उपयोग ज़्यादा हो रहा है। ठीक है, इसमें आप उदासीन होकर अपने विचार प्रस्तुत करिए, किसी पार्टी के मत से प्रस्तुत मत करिएगा। किसी पार्टी से आप संबंध रखते हो तो उसको इसमें व्यक्त मत करिएगा, क्योंकि इससे एग्जामिनर आपके उत्तर से गलत प्रभावित हो जाता है और आपके नंबर काट दिए जाते हैं। तो आपने देखा होगा कि हाल के समय में कुछ विशिष्ट राज्य हैं जहाँ पर राज्यपाल के विवेकाधीन शक्तियों की कुछ ज़्यादा ही चर्चा हुई है। जैसे अभी आपने हाल में देखा होगा कि महाराष्ट्र में जो हमारे उद्धव ठाकरे जी मुख्यमंत्री हैं, उनका छः महीने का कार्यकाल इसी मई महीने में पूरा होने वाला था, चौबीस मई को। तो हाल फिलहाल में उन्होंने कहा कि राज्यपाल के पास विवेकाधीन शक्ति है जिसके तहत राज्यसभा में वो सदस्य नॉमिनेट कर सकते हैं। लेकिन राज्यपाल ने कहा यह हमारी विवेकाधीन शक्ति है, इस पर हम चर्चा करें या ना करें बाद में भी करेंगे। और इसी प्रकार से आपने मध्य प्रदेश में देखा, कोर्ट ने भी आदेश दिया कि राज्यपाल की विवेकाधीन शक्ति है कि वह शक्ति परीक्षण के लिए आमंत्रित कर सकता है। तो इस हिसाब से आपने देखा होगा कि राज्यपाल की विवेकाधीन शक्तियों की चर्चा इस समय काफ़ी अधिक हो रही है। तो अतः ये सवाल भी आपके सामने उपस्थित हो सकता है। अगर इस रूप में नहीं तो किसी अन्य रूप में भी तो राज्यपाल से संबंधित सवाल आपको मिल ही सकते हैं। अतः राज्यपाल से संबंधित सवालों का आप गहनतापूर्वक विश्लेषण करके उन्हें कहीं नोट कर लीजिएगा और इस उत्तर को आप विस्तारपूर्वक लिख लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, शुष्क भूमि को परिभाषित करें, इसके दुष्परिणामों से बचने के लिए भारत सरकार के प्रयासों की आलोचनात्मक समीक्षा कीजिए। तो जैसा कि आपने देखा होगा कि पिछले साल शुष्क भूमि से संबंधित एक सम्मेलन भारत की अध्यक्षता में ही नोएडा में संपन्न हुआ था, जिस पर शुष्क भूमियों की काफ़ी चर्चा की गई थी और हमारी सरकार ने इसको सुधारने के लिए या इसकी रक्षा के लिए या इसको बचाने के लिए या इसके उपाय के लिए क्या निष्कर्ष निकाले हैं, इसकी चर्चा आपको इसमें करनी है। तो आप इसको विस्तारपूर्वक देखिएगा, आप इसका आंसर लिख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन आज का, विश्व व्यापार संगठन की भूमिका को स्पष्ट करना है। क्या हाल के वर्षों में इसकी प्रासंगिकता समाप्त होती दिख रही है? तर्क प्रस्तुत करना है। तो जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि विश्व व्यापार संगठन देशों को व्यापार में समानता दिलाने के लिए कार्य करता है, लेकिन हाल के वर्षों में जैसा आपने देखा होगा कि कुछ देशों के बीच ट्रेड वार के कारण इसकी भूमिका कुछ उदासीन दिखाई दे रही थी। देशों के बीच ट्रेड वार चल रहे थे, लेकिन उसमें विश्व व्यापार संगठन कोई भी महत्वपूर्ण भूमिका नहीं निभा रहा था। तो कुछ विशेषज्ञ ऐसा भी मान रहे हैं कि इस समय इसकी प्रासंगिकता समाप्त होती दिख रही है, क्योंकि कोई भी देश इसका बात नहीं मान रहा है, क्योंकि कई देश अपने देशों के लिए संरक्षणवाद में लगे हुए हैं। तो ये सवाल आपके सामने उपस्थित हो सकता है और हाल में जून माह में भी इसकी बैठक होने वाली है विश्व व्यापार संगठन की, इसलिए यह क्वेश्चन आपके सामने उपस्थित हो सकता है। तो फ्रेंड्स, आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर अवश्य करें, जिससे अन्य लोगों तक भी ये जानकारी पहुँच पाए। गुड बाय फ्रेंड्स, आपका दिन शुभ हो।